न चाहूँगा क्योंकि एक बड़ी खबर लखनौ से आ रही है इस वक्त लखनौ के सेवी ग्रेंड होटल में आग लगी है और हाग भी काफी भैंकर आग लगी हुई है वहाँ पर दमकल की जो गाडिया है वो इस वक्त मौके पर मौची पहुची हुई है और विबूती जो पर फृतर में ये पूरा सेवी ग्रेंड होटल आता है सेवी ग्रेंड होटल में इस वक्त आग लगने क्यों घटना है Sामने आई है वह कर रही है और लकनौ से बड़ी खबर जो निकल के सामने आई की एक नामी होटल सेवी ग्रेंड नामी होटल जो है कई भी वियाईपी वहाँ पर जाते हैं और उस होटल में आग लगी है और दमकल की जो गाडियां हैं वह गाडियां वहाँ पर मौके पर पहुँची है आग पर कावु पाने की जो कूशिश है वो लगबग इस वक्त करी जा रहे हैं और यह बड़ी खबर इस वक्त लखनों से आ रही है लखनों के कोम की नगर से और यह एक्सक्लूजिव तस्वीर आप सामने देख सकते हैं कि लखनों के सेवी क्योंकि जब तक आग नहीं बुझेगी इस पूरे मामले की जांच नहीं होगी बता पाना मुश्किल है कि आग लगी है या फिर कोई और कारण था लेकिन फिलहाल यह आग काफी भैंकर लगी हुई है और इसको बुझाने का जो प्रयास है वो दमकल की गाड़ियों की तरफ स से किया जा रहा है इस वक्त वहां पर और लखनों के गोंपिनगर का यह पूरा मामला सेवी ग्रैंड होटल वहां पर पूरी कोशिश दमकल की गाड़ियों की तरफ से आग को बुझाने की इस वक्त चल रही है टीवी स्क्रींस पर आप तस्वीर देख रहे हैं इस वक्त अ से इस वक्त चल रही है कि तमकल की गाड़िया इस वक्त मौके पर मौजूद है सेवी ग्रैंड होटल में आग लगी है और इस आग को बुझाने की जो कोशिश है वो इस वक्त बदस्तूर जारी है वहां पर कोशिश करी जा रही है दमकल विभाग की तरफ से की आग पर जल्द से जल्द काबू पाया जाए और उसके बाद इस पूरे मामले की जाश करी जाए पता लगाया जा कि आखरी आग कैसे लगी थी क्या शॉर्ट सर्किट का मामला हुआ था कोई हताहत तो नहीं हुआ है किसी की जान तो नहीं गई यह अभी पता पाना मुश्किल है लेकिन आग को बुझाने की जो कोशिश है वो दमकल विभाग की तरफ से पूरी तरह से चल रही है फाइर बिगेट की जो गाड़िया है वो मौके पर मौझूद है जो फाइर बिगेट के कर्मचारी है वो मौके पर मौझूद है और आग को बुजाने की जो कोशिश है वो इस वक्त चल रही है बताय जा रहा है कि सेवी ग्रेंट के बेस्मेंट में आग लगी है और बेस्मेंट में जब यह आग लगी तो वहाँ पर कुछ और लोग भी मौजूद थें ये बताया जा रहा है तो ये बड़ी खबर है तो ये एक में स्थित सेवी ग्रेंट होटल में जापर सेवी ग्रेंट होटल के बेस्मेंट में आग लगी है और उस आग लगने की वज़ह से बताया जा रहा है कि जिस बेस्मेंट में ये आग लगी है वहाँ पर कुछ लोग भी मौजूद है फिलहाल फाइर बिगेट की जो गाडिय जो करमचारी हैं वो मौके पर मौजूद हैं आग बुजाने की कोशिश की जा रही है लेकिन कितनी जल्दी इस आग पर काबू पाया जाएगा